सालों इंतजार के बाद आखिरकार Kamal Haasan film Indian 2 cinema halls में रिलीज हो चुकी है। फिल्म को तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ सहित हिंदी में भी रिलीज किया गया है। डायरेक्टर शंकर की फिल्म को रिलीज के साथ ही क्रिटिक्स ने खास रिव्यू नहीं मिले हैं। फिल्म की बोरिंग और कमजोर स्टोरी फैंस को रास नहीं आ रही। इतना ही नहीं, Kamal haasan अपने लुक में फैंस को इम्प्रेस करने में कामयाब नहीं हुए हैं। आपको बता दें, फिल्म में सिद्धार्थ, रकुलप्रीत सिंह और एस जे सूर्या लीड रोल में हैं। डायरेक्टर शंकर और लीड एक्टर Kamal haasan की film indian 2 cinema halls में रिलीज हो गई है। indian 2 एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी सेनापति की कहानी है जो भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए कानून को अपने हाथों में लेता है। उसका सिर्फ एक ही मकसद है, हर हाल में देश से भ्रष्टाचार खत्म हो। फिल्म में सेनापति की कहानी बढ़ती है। वो भारत में भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने वाले चित्रा अरिवंदन की मदद करने के लिए हांगकांग से लौटता है, जो इंटरनेट पर वीडियो के माध्यम से देश में भ्रष्ट नेताओं को उजागर करने का काम कर रहा है। दिशा भी इस मिशन से जुड़ी हुई होती है, जो कि है फिल्म में रकुलप्रीत। क्या तीनों मिलकर देश में फैले भ्रष्टाचार को रोक पाते हैं? क्या उनका मिशन कामयाब होता है? उन्हें किन मुश्किलों का सामना करना पड़ता है? इन सवालों का जवाब जानने के लिए आपको देखनी होगी फिल्म indian 2। Kamal haasan की फिल्म indian 2 की स्टोरी और screenplay बेहद कमजोर है। फिल्म पूरी तरीके से आउटडेटेड है। स्टोरी में पुराने भ्रष्टाचार के टॉपिक को नए तरीके से पेश करने की कोशिश की गई, जो बिल्कुल भी इम्प्रेसिव नहीं है। दूसरी तरफ की स्टोरी कागज पर तो अच्छी है, लेकिन इसका पर्दे पर एग्जीक्यूशन फैंस को कोई खास इंटरेस्ट पैदा नहीं कर पाया। दिलचस्प बात यह है कि फिल्म की स्टार्टिंग 20 मिनट के बाद फिल्म की स्टोरी पूरे तरीके से हिल जाती है। डायरेक्टर इसमें क्या दिखाना चाह रहे हैं ये समझ में ही नहीं आ पा रहा है। वेल, आपका Kamal haasan की फिल्म indian 2 के बारे में क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।